यह होगा कि जब कभी पाकिस्तान कुछ बोलने की कोशिश करेगा मैनौरिटीज को यह हो रहा है हलाकि हमें अपनी मायनौरिटीज के प्रॉब्लम दिखाई नहीं देते लेकिन हमें इंडिया के नगर आते हैं तो हम उस पे जब बोलेंगे जब हम कश्मीर पे बात करेंगे य और जैसे ही वो पैसा वापस मांगेंगे, हम बोलना छोड़ देंगे, परवेज मुशरफ ने अपनी बुक में भी अगर आपने उनकी बुक पढ़ी हो, उसमें भी लिखा है, और उन्होंने इंटरव्यूज में भी ये बात एक्सेप्ट की है, कि पाकिस्तान ने अपने ही ल हमने दस साल उसमा बिन लादिन को यहां बिठाके रखा और हमें पता ही नहीं लगा, हमारी नंबर वन एजनसी को मालूमी नहीं हुआ, कि उसमा बिन लादिन यहा रहता है, लगर उसकी रीजन यही थी, कि अफ़गान वोड़ चल रही थी, और हमें डबे भर भर के, बलके कंटेनर भर भर के डॉलर मिल रहे थे, और उसके बाद जो कुछ हुआ हूँ आपके सामने, हमें जो भी डॉलर देता है, हम उसे कुछ भी कहना छोड़ देते हैं, क्या हम चाइना को कहते हैं, कि वहां पे मुस्लिम्स की क्या हालत है, वहां पे नाम मुहमद नहीं रखा जा थी, बलके किसी इंटरनेशनल मीडिया ने उनसे बात पूछी थी, क्या आप क्यों नहीं कहते हैं, को तो उन्हों ने कहा था, जी मैं अलग से बात करूँगा, मतलब इंडिया के लिए तो वह चले जाते हैं, कि कश्मीर पे यह हो गया, माइनॉरिटी पे वह हो गया, लेकि प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको हम देख रहे हैं, कि वो किस तरह से अपनी कंट्री को आगे लेकर जा रहे हैं, किस तरह से अपनी कंट्री को हर जगा पर हम देखते हैं, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे फ्रांस हो, या इवन गल्फ कंट्रीज, वहां पर भी जो है, वो इंड जो है वो बहुत स्टुञ होती जा रही है और जब आपकी कानओं होती है तो आप किसी भी कंट्री में जाकर इंडियन प्राइम pige्निस्टर बात कर सकते हैं कि क्यों कि उनके पास पैसा है वो दे सकते हैं पेमिन्ट कर सकते हैं और यह जो कहा जाता है के बार-बार इंडियन प्राइम मिनिस्टर डिफेरिन कन्ट्रीज में जा रहे हैं और जाकर जाहिर है के उनको सिर्फ सुक्सेस मिल रही है सहरे आपने देखा होगा फ्रांस में उनको सबसे बड़ा जो उनका वार्ड होता है वो उनको बिलकुल दिया गया है लेकिन जाहिर उसमें उनकी बहुत effort है उनकी बहुत मेनत है और ना सरिफ उनकी पूरी team की effort है मैं यह कहूंगी कि अकेले प्राइम मिनस्टर का काम नहीं होता, पूरी टीम होती है. हमारे हम पाकिस्तान में फॉर्चनेटली ये रहा है कि टीम नहीं मिली किसी भी प्राइम मिनस्टर को. चाहे वो इम्रान खान हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, जब भी आया, लोगों ने अपने फेवरिट और अपने जो उनके फ्रेंड्स हों या फैमिलियों उनको मिनिस्ट्रीज दे दी इस वज़ा से भी हम देखते हैं यह पाकिस्तान का इतना बुरा हाल है तो अगर हम कुछ सीख लेंगे इंडिया से और जैसे के कल मेरे शो में साजी ताड़ पूछता हूँ आप जैसे कोई सीनियर मिलते हैं उससे भी कोशिश करता हूँ पूछूं समझूं क्या वज़ा है यूई की बात करें इंडिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशन है पाकिस्तान की बात करें सब कांटिनेंट की बात करें हम मुसलमान हुए उनके हाथ पे हिंदूओं के साथ वो नौन मुसलिम के साथ वो इसराइल के साथ रिलेशन बेहतर करने में लगे हुए हैं वो बिजनस की बात करते हैं हमारे यहां पर एक ही बात सामने आ जाती है कि यह तो नौन मुसलिम है यह कभी दोस्त नहीं तो इसके साथ रिलेशन नहीं क्या आप म मांगने के लिए निकलते हैं तो फिर हम ना चाइना को देखते हैं जो किसी भी खुदा पर यकिन नहीं रखता और ना हम I.M.F. से डरते हैं के जो के बिलकुल नौन मुसलिम कंट्री है हाँ इंडिया के साथ हमें प्रॉब्लम रहता है लेकिन इंडिया के साथ मैंने कई बार अपने शोद में भी का है प्रॉब्लम सॉल्फ हो सकता है अगर इंडियान गवर्मेंट पाकिस्तान को कोई लोन दे दे उससे होगा ये कि दोनों के मसले अलों हो जाएंगे मैं आपको बता रही हूं एक तो पाकिस्तान को पैसा मिल जाएगा ठीक है पैसे उनके पास उनकी एकॉनमी काफी स्ट्रॉंग जा रही है तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर पाकिस्तान उनसे तीन-चार बिलियन डॉलर मांग ले तो वो लोग दे देंगे साथ-साथ यह होगा कि जब कभी पाकिस्तान कुछ बोलने की कोशिश करेगा कि जी माइनॉरिटीज को यह हो रहा है हलाएकि हमें अपनी माइनॉरिटीज के प्रॉब्लम दिखाई नहीं देते लेकिन हमें इंडिया के नजर आते हैं तो हम उस पे जब बोलेंगे जब हम कश्मीर पे बात करेंगे या जब हम कोई ऐसी बात करेंगे जो हम उनके अगेंस्ट बोलते हैं तो उस कुछ पैसे मांग लें असानी से मिल जाएंगे साथ में कंट्री है दूर से भी नहीं बेजने पड़ेंगे और इंडियन गार्मिंट का सिर्फ वा सिर्फ फायदा है इसलिए कि वो और ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी बन चुके हैं और बताया है यह जा रहा है 2075 तक वो सेक किश्मीर के हवाले से बात करना छोड़ देंगे हम किश्मीर इशू को सॉल्व करने की तरफ आएंगे आपको लगता है कि यह पॉसिबल है बिलकुल पॉसिबल है इसलिए कि हमें जो भी डॉलर देता है हम उसे कुछ भी कहना छोड़ देते हैं क्या हम चाइना को कहते हैं क कि वहां पे Muslims की क्या हालत है वहां पे ना मुहमद नी रखा जा सकता वहां पे वस्चित जो हैं उनको गिरा दिया जाता है वहां के Muslims को किस तरह से परिशान किया जाते लेकिन हम चाइना को कुछ नहीं कहते जिस वक्त इमरान का झापकी गवर्मन्ट यह और उनको यह बात की गई थी बलके किसी इंटरनेशनल मेडिया ने उनसे बात पूछी थी कि आप क्यों नहीं कहते चाहिना को तो उन्होंने का था जी मैं अलग से बात करूंगा बतलब इंडिया के लिए तो उन्हें चले जाते हैं कि कश्मीर पे यह हो गया माइनॉरिटी पे वह गया लेकिन चा कैसा टाइम बता दें जब प्रॉपर तरीके से ट्रेड की हो काम किया हो और किसी से पैसा न मागा हो तो शायद यह आपको कोई ऐसा साल मिलेगा जाधातर हमने ही ही किया है कि पहले तो हम आाज है वो उससे लेते रहे अमेरिका से पैसे लेते रहे और ड्रोन अटेक करवाते रहे अफगानिस्तान के उपपर, अफगानिस्तान वालों को भी 20 साल के बाद समझ में आया है कि हम कर किया रहे ते, डबल गेम जो हम केल रहे थे, उसके बाद हमने उदर से डॉलर पकड़े, बाकी हमने मांगतां के कभी फलर्ड आ गया, उपर वा लोग तीन, चार बिलियन डॉलर दे देंगे, सिर्फ ट्राय करने के लिए, तो मेरा क्याल है कि वो चेक कर सकते हैं कि हम लोग कितने खामोश रहेंगे और क्या नहीं बोलेंगे, बिल्कुल, ऐसे ही है, फिर दुबारा से अमन की आशा भी शार्ट हो जेगी, और बड़ी ब मेशा हुई है, मार्शल ला के दौर में, मوس्टी, मोस्टली जो जरनल हैं, उनके दौर में इवेल्पमेंट हुई है, इसका क्या राद है, हमने तो यह सुना था, अगर कहीं मार्शल लगती है, तो दस साल, बीस साल कंत्री पीछे चला जाता है, लेकिन यहां पे तो डिवि आया है कि जब भी कोई डिक्टेटर की गवर्मन्ट आती है तो पाकिस्तान में डॉलर भी आ रहे होते हैं और कई चीज़ होती है लेकिन उसका रीजन आज़ेशा अगर जयावलक के जमाने में जाएं तो उस वक्त भी ये अफगान वार शुरू हो चुकी थी और अफगान व ओर ऑफ टेरर में हम हिस्सा ले रहते हैं जिसमें हम यह कह रहे थे कि हमारे अपने 80,000 लोग जो हैं वो मारे गये जिनको बेचा गया था और यह परवेश मुशर्ण ने अपनी बुक में भी अगर आपने उनकी बुक पड़ी हो उसमें भी लिखा है और उन्होंने इंटर् मदद के बगएर या उनके आशिवात के बगएर नहीं बन सकती थी चाहे वो हाफिस सहीद हो चाहे और दूसरी एजंसी जो हमने दस साल उसामा बिन लादिन को यहां बिठाके रखा और हमें पता ही नहीं लगा हमारी नंबर वन एजंसी को मालूमी नहीं हुआ कि उस सामा बिन लादिनी आ रहता है तो जब इस किसम के काम हमने किये और डबल गेम खेली और ये डबल गेम जादा तर जो है कि उस वक्ट डॉलर डेट रहा था बगर उसकी रीजन यही थी कि आफगान वाट चल रही थी और हमें जो है डबे भर भर के बलके कंटेनर्स भर भर के डॉलर मिल रहे थे और उसके बाद जो कुछ हुआ हो आपके सामने इसे ही है और कहा यह जाता है अक्सर मैं पबलिक में जब बात करने जाता हूँ इंटर्यू लेने जाता हूँ या इवन सोशल मीडिया पे हमें यह देखने को मिलता है कि जब 1990s की बात करें 80s की बात करें तो इंडिया में आई आई टी पे वर्क हो रहा था और पाकिस्तान में आई टी पे वर्क हो रहा था वो आई टी का क्या पुरा मतलब है यह आप बेहतर जानती है तो मैं यह पूछना चाहूँगा इंडिया के जो प्राइम निस्टर है वो जितने भी कंट्रीज पे विजट के लिए जा रहे हैं एक दो चीज कामन नजर आती है एक पहले नंबर पे तो वो जो बिजनसमेन हैं उनके साथ मीटिंग करते हैं और फॉरन इन्वेस्टमेंट को अपने कंट्री की तरफ लेकर जा रहे हैं सेकंड जो मैंने चीज देखी है वो टेक्नालोजी को बहुत फोकस कर रहे हैं आर्टीफिशल ।टिक्नालोजी हो स्पेस टेक्नालोजी हो आईटी हो इन चीजों के वांपर बहुत वर्क करते हैं छी से हिपहते हैं गयरे us गर अजा कम करनां करता हैं वो पाकिस्तान के पास कभी नहीं रही, जो भी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जाये, उनकी टीम कभी भी ऐसी नहीं रही, जो उस काम को जानती हो, इसी वज़ा से यहाँ पर हमने वो सब कुछ होते नहीं देखा, दूसरा, बहुत से लोग यह भी बताते हैं, कि अमीज साथ हों या पी-म मोदी, तोनों गुझराती और गुझराती फैमली या गुझराती लोग जो हते हैं, वो बिजनस मैंड़िड होते हैं, वो पहले पैसा सोचते हैं, फिर आगे कुछ और बात करते हैं, और मेरा ख्याल है, वही इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन हमारे जो है, लेकिन उनको भी शायद उस तरीके से काम करना या तो आया नहीं या करने नहीं दिया गया क्यूंकि हमें या हमारे लोगों को जो पॉल सी मेकर उनको तो यही सूट करता है कि बहुत कोई भी प्राइम मिनिस्टर जादा पावर फुल ना हो जाए कि जिससे के वह उनके हाथ से निकल जाए क्योंकि कांट्री को कौन चलाता है सब लोग जानते हैं तो इसी वज़ा से शायद हम लोगों की आज यह हालत है लेकिन खराप से खराप होती चली जा रही है और होती गई है लेकिन अब इनको बजीद पैसा भी नहीं मिलने वाला क्योंकि जो कंट्री दे सकती बार शे बार फिर आप कहेंगे कि फोन उठाना बन कर देंगे अब पाकिस्टान के साथ वही हो रहा है कि चाहे वह फ्रेंडली कंट्रीज हो या उन्हों ने अब इनको थोड़ा सा साइड लाइन दिखाई है लेकिन अल्ला करें कि इनको कुछ अकल भी आए और ये काम करना शुरू करें और सोचें कि हमारे यां से भी आईटी से लोग निकल सकते हैं, हमारे यां भी लोग काम कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि पाकिस्तान में टालेंट की कमी है, लेकिन हम उस टालेंट को ना तो आगे लाते हैं, ना ही कोई ऐसा तरीका बताते हैं, जिससे कि वो टालेंट पॉलिश हो सके या दुनिया में कहीं जाकर या पाकिस्तान में रहकर कोई ऐसा काम कर सके जिसे पाकिस्तान को समाला जा सके डेफिनेटली मैं अगर यहां पे बैठा हूँ मेरा भी दिल करता है कि अगर मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ अगर मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ या कोई भी काम करता हूँ मैं भी एप्रिशेट करूँ मैं आर्जू जी को बलाओं और बोलूं कि मैं आज पा पाकिस्तान में स्टार्टिंग में ये बताया गया कि वो इंडिया का प्राइम निस्टर बना है वो चाय बेचने वाला है चाय बेचने वाले को इंडिया ने प्राइम निस्टर बना दिया है वो ही चाय बेचने वाला आज इंडिया का लीडर नहीं बलके वर्ड का लीडर बन के सामने आ रहा है जिस तरीके से इंटर नेशनल से है इंडिया की उनके प्राइम निस्टर की और जितनी रिस्पेक्ट दी जा रही है क्या समझती है हमारे यहां पे भी फिर कोई चाहे वाला हो जाए तो वह मैं समझता हूँ कि मैं तो जरूर वोट दूँँगा बिल्कोल ऐसा ही होना चाहिए जाहिरें का काम जो है और यह जहीं हो चाहिए क्यों ना बेच रही हूं तो कोई ऐसे जो है ना वो बाश्या और वो नहीं आए वे राजे महाराजे नहीं आए वे जरदारी साब जो है उनके लिए कहा जाता था कि वो तो कराची में जो बैंबुए ना उसके टिकट ब्लैक किया करते थे तो टिकट ब्लैक करने से तो बेटर है ना कि आप चाहे बेज ल नवाज शरीब साब को भी जो है लोहार की ओलाद अब उतनी क्या क्या बोला गया और इमरान खान साब को तब भी आप देखी चुके हैं के तोशा खाना और किस तरह के केसिज हैं तो ये काम चोटा बड़ा नहीं होता मेरे ख्याले के अपनी एक परसनालिटी होती है काम करने आप बुरा बला कहिए लेकिन मोदी जी के ओपर कोई क्रॉप्शन का केस नहीं है और यहां पर जितने भी पार्लिमेंटेरियन बैठे वे इस वख भी बैठे इमरान खान के टाइम पर भी जो बैठे थे और आइंदा भी जो बैठेंगे सब के ओपर क्रॉप्शन केसिज है और उसके बाद सब बैठे होते बड़े विक्टरी के निशान बनाते हैं हमारी जेल से बारा के विक्टरी के निशान बनाते हुए हमारी कंट्री में ही लोग होते शायद कहीं और लोग मूँ चुपाते होंगे कि या जेल से आरे तो यह चीज़ें तो ऐसे कोई फरक नहीं माला होना चाहिए और हमारी यह सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये कि किसी को दिल्चस्पी नहीं जितने लोग हैं वो बस ये कोशिश करतें किसी तरीके से हमें वीजा लग जाएं हम यहां से भाग जाएं लेकिन हत कड़ी है ये तो जेवर है मर्द का पॉलिटीशन का जेवर है और जेल सुसराल है मतलब आप समझ की होगी मैं किन की बात करना चारा हूँ तो शायद यही मेंटेलिटी की वज़ा से हम आगे नहीं बढ़ पा रहें दूसरी साइड के अगर बात करें टेकनालोजी के हवाले से चंद्रियान 3 लांच किया गया और पूरी दुनिया ने अप्रिशेट किया पूरी दुनिया की नजर चंद्रियान 3 पे अभी तक मजूद है लेकिन इससे पहले जब चंद्रियान 2 की बात करें तो तब पाकिस्तान ने बहुत क्रिटी साइज किया इवन मीम्स बनाई पा पाकिस्तान में होता है कि अगर किसी का नुकसान हो जाए तो दूसरे लोग पार्टी करते हैं और हमारी यह तो खास वर पर पार्टी होती है उसक्वी फबाद चौद्री साब ने बड़े प्रोजेक्टिंट का पेल हुआ था लेकिन अगर टाइम के साथ वो सुधर गए हैं और आईज्या ही तो वो तो झाल है आइवे चाल्ए वो 이미 तुक्राइब की कोई ना कर वाधन कर थे ठिया थे ने करने कि पोडिशन में ही नहीं हें हमारे पास तो इतना पैसा भी नहीं कि हम एक कोशिच कर लेते हैं अगर उन्होंने कोशिश की तो भी जो है वो अच्छी बात है और उस वक्तों बलके मैंने देखा था सब लोग रो रहे थे जब वो प्रोजेक्ट फेल हुआ था उनका वो चंद्रियान टू का फ्लॉप हुआ था तो लोग रो रहे थे तो बलके मैं भी रो रहे लगी उनको देखे वड़ी मोशनल सी वो आ रही थी कि वीडियो के निउस आ रही थी इसमें मोधी जी जान सबको जाके उनके प्राइम मिनिस्टर जो है वो दलासा दे रहे देगे नहीं कोई बात नी है और देखे होता है लाइफ में बहुत बार होता है कई बार लोगों को फेलियर देखना पड़ता है लेकिन फिर इम्मत करनी चाहिए और फिर आगे बढ़कर दुबारा काम करने की कोशिश करनी चाहिए ये भी हमको सीखना चाहिए इंडिया से डेफिनेटली आपने बोला कि अगर उन्होंने ये कंग्रेचिलेशन बोला है अगर वो पॉजिटीव ठिंकिंग की तरफ आये तो एप्रिशेट करना च कोई पूझने वाला नहीं क्या मेरे पास आईडी कार्ड कोई और पाकिस्तान का और उनके पास कोई और आईडी कार्ड है देखें अगर तो आपको गदारी का सर्टिफिकेट मिला आये तो इसका मतलब है आप काम ठीक कर रहें अगर अभी तक किसी ने पाकिसी ने गदार नहीं का है तो फिर आप नहीं आप सासा इतियाद कीजिए इसका मतलब है आप लीक फांटर में अगर किसी को गदार का जाए तो इसका मतलब है कि आप बिल्कुल नहीं सही रस्सेपर हैं और आप ठीक काम करें लिए से फिकर करने की कोई जरूरत नहीं बाकी जाहर है कि जो लीडर्स हैं उनकी कुछ और जबान होती है उनके लिए रूल भी अलग होते हैं अभी आप देखें जो नाइंथ में का तमाशा चला था उसके बाद जो है वो कई लोगों को अरेस्ट करके जेल में डाला वाई लेकिन इमरान खान साब बार गूंते फिरते नदर आते हैं आपको उनको बार बार अदालत भी छोड़ देती है और लोग भी कुछ नहीं कह रहें तो जो आम पब्लिक है उसके लिए कानून कुछ और है और दूसरों के लिए का लोगत रहें और वो आम लोगें तो आप और में भी आम लोगें जीने बंद किया गया जेल में बिलकुल तो वही बात है कि मैं और आप आम लोगों में आते हैं इसलिए हमारे साथ कुछ भी हो कोई खाद बात नहीं हाँ ये जो बड़े लोगे इनकी जाहरें के लिए किया अभी कुछी दिन पहले नाइंट में के हवाले से पाकिस्तान में एक डाकुमेंटरी बनाई गई है और जिसमें जब दुश्मन का दिखाया जाता है तो वहां पर इंडिया के प्राइम निस्टर को पिक्टराइज किया जाता है उनकी तस्वीर लगाई जाती है क्या है कि एक वाकिये से इंडिया का दूर दूर तक अगर लेना देना नहीं है फिर भी हम उसमें भी इंडिया को ऐजे दुश्मन पिक्टराइज करेंगे अपनी यूथ अपनी पब्लिक में ये बात बठाएंगे कि अगर दुश्मन है यानि दुश्मन का मतलब ही इंडिया है हमारे यहां पर यह concept बनाया जा रहा है देगे यह तो हम 76 से यही बताते जा रहे हैं अपनी यूद को भी एवन अपनी सारी पब्लिक को के इंडिया हमारा दुश्मन है और इंडिया सब कुछ कर रहा है अलगे वो भी जा रहे हैं अपने कामों में लगें में और जिस तरह से प्रोग्रेस कर रहे हैं मुझे पास फालतू कामों का टाइम मेरे खाले नहीं होगा लेकिन फिर भी आमारे यही कहा जाता है ताके फिर हम डिफेंस बजट ले सकें ताके हम हर चीज को अपने उपर से अटा के किसी दूसरे पर डाल सकें और यही वज़ा है कि पाकिस्तान क आज यह हाल है अगर यह इन चीज़ों को रोक लगा दें और अपने दिमागों को सही कर लें कि इंडिया हमारा दुश्मन नहीं है तो शायद बहुत सी चीज़ें इसी हैं जो पाकिस्तान में ठीक हो जाएं मगर अनफॉर्शनेटली अभी फिलाल हम वही देख रहे हैं मैं बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके लेकिन लास्ट में मुझे ये वाकिया के बारे में थोड़ा सा बताईएगा सीमा हैदर और सच्चिन की जो पाप जी लाव स्टोरी है आप बहुत से चैनल पे दिखीं इंडिया के चैनल पे दिखीं यूट्यूब पे बहुत से साथी जिसे हम कहते हैं वो मुझ singular है अब मैं कुछ कही नहीं सकती कहा तक क्या बात सही है लेकिन मूझे ये सिंपल स्टोरी नहीं लगती मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गरबर है इनकी रहला है कि दुर्यen कि इस तरह से यह पहुंची है दुबाई और डवान नेपाल से इंडिया और फिर जाकर वहां धार कार्ड भी फेक बनवा लिया पासपोर्ट भी बनवा लिया अपना सिम और मुबाइल भी तोड़ दिया एक जो पाकिस्तानी नंबर था जिसके अंदर और जिस तरह से साड़ी पहन रही है बिल्कुल परफेक्टली मैं भी भी पहनती हूं लेकिन और लोग भी पहनते लेकिन इतने परफेक्टली कोई नहीं पहन पाता उसके बाद जिस तरह से वह लैंग्विज का करती हैं तो जैसे मैं पहले कहा कि मेरा मेरे जो पैरेंट्स ते वह इंडिया से ही आये तो मेरे घर में तो बहुत जादा हिंदी य ही डाउट है और जब इंडिया पाकिस्तान का मामला हो तो फिर चीज़े इतनी साधी नहीं रह जाती तो मेरा ख्याल है इसका फुल इंवेस्टिगेशन होनी चाहिए इस बात की और अगर वो पाकिस्तानी है तो उनको पाकिस्तान वापस बेजें वो प्रॉपर तरीके से पाकिस्तान वापस करेंगी क्या उन्हें पाकिस्तान के लोग एक्सेप्ट करेंगे क्या वो जिंदा बचेंगी क्या उन्हें उस तरीके से लाइफ बूजारने की इजाज़त या फिर एक महौल बनाया जाएगा कैसा पासिबल है ये तो अब गर्मेंट पे और एजन्सी पे डिफेंड करता है लेकिन पाकिस्तान में अगर कोई ये सब कुछ ना भी करे तब भी कौन से किसी की जान जो है वो बड़ी हिफाज़त से यहां पे तो हरे की ऐसए घूंब रहे लगता है कि बतर साथ से आज आज है का लोंगे या नई तो तो ऊसमें तो कुछ काह नहीं जा सकता जहां पर सल्मांत ताष्यू साप को मार दिया गया मशाल खान को मार दिया गया वहाँ पे कुछ भी पॉस olable है लेकिन जो लोग कि यह